दोस्तों, गर्मियों के मुकाबले ठंड में हमारी बोन्स मतलब हड्डियां तीन गुना ज्यादा तेजी से बढ़ती है। इसके साथ साथ स्पर्म काउंट भी बहुत तेजी से बढ़ता है। इसीलिए अगर आप ठंड में वर्कआउट अच्छे तरीके से करते हो और कुछ बातों का ध्यान रखते हो, इसके अलावा कुछ टिप्स को फॉलो करते हो जो कि मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं, तो आपकी height मात्र एक महीने में बी आर एच जाएगी। तो अगर आपको अपनी height बढ़ानी है तो आज के इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और एक एक टिप्स को ध्यान से समझिएगा। टिप्स नंबर वन, दोस्तों अगर height बढ़ाना है तो आपको अपनी डाइट में बादाम और हरी पत्तेदार सब्जियों की मात्रा को बढ़ा देना है, क्योंकि बादाम और हरी पत्तेदार सब्जियों में विटामिन और कैल्शियम की कोई कमी नहीं होती है और आपको पता भी है कि विटामिन और कैल्शियम आपकी height बढ़ाने के लिए कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है। ये आपकी शरीर के अंदर जाकर ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स को बहुत तेजी से बढ़ाता है, जिससे आपकी बोन्स बहुत तेजी से बढ़ती है और जाहिर सी बात है अगर आपकी बोन्स बढ़ेगी तो आपकी height भी जरूर increase होगी। तो आपको किसी भी चीज के साथ, आप आलू की सब्जी बना रहे हैं या फिर आप दाल बना रहे हैं, उसमें हरे पत्तेदार सब्जियों को जरूर डालना है और हरी पत्तेदार सब्जियों को रोजाना जरूर खाना है। इसके अलावा अगर आप अंडे, मछली और दूध को अपनी डाइट में ऐड कर लेते हो तो ये आपकी height को बहुत तेजी से increase कर देगा। टिप्स नंबर टू, दोस्तों ये जो आपके पास में तीन से चार महीने हैं ना, ये जो ठंडी का मौसम है, ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। आपको ठंड के एक भी दिन को बर्बाद नहीं करना है, अपने height को बढ़ाने में लगाना है। इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। पहली बार आपको एक माइंडसेट बना लेना है कि कुछ भी हो जाए इस तीन से चार महीने के अंदर मुझे अपनी height को बढ़ा लेना है। अच्छे तरीके से जो मैं आगे exercise बताने वाला हूं उनको करना है, अपना हंड्रेड का टू हंड्रेड परसेंट दे देना है। दूसरी बात, आपको अपनी डाइट को ठीक करना है। आपको कुछ पैसे सेविंग करनी है, उनसे आपको ऐसी चीजें लेनी है जिनके खाने से हमारी height बढ़ती है, क्योंकि अगर आप इन तीन से चार महीनों में अपनी डाइट को ठीक तरीके से फॉलो कर लिया ना, तो आपको अपनी height में बहुत ज्यादा चेंजेस नजर आएंगे। तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मैं जो हमारी सेक्सुअल एनर्जी होती है वह बहुत तेजी से बढ़ती है। इसीलिए इस एनर्जी को गलत कामों में खराब मत करो, बल्कि इसको अपनी height को बढ़ाने में और बॉडी को बनाने में लगाओ। दोस्तों अगर आप मेरी मानो तो तीन से चार महीने आप ब्रह्मचर्य का पालन कर लो, आपकी height तो क्या आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। नंबर थ्री, दोस्तों अगर आपको अपनी हाइट बढ़ानी है तो बासी भोजन का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। हम में से अक्सर लोग शेष बचा हुआ भोजन फ्रिज में रख देते हैं, उसे एक दो दिन तक गर्म करके खाते रहते हैं। लेकिन क्या आपको पता है बासी भोजन खाने से होता क्या है? शायद नहीं, तभी आप बासी भोजन को खाते हैं। मैं आपको बता दूं, आपको बासी भोजन नहीं खाना चाहिए, क्योंकि बासी भोजन खाने से या बार बार फ्रीज में रखा भोजन गर्म करके खाने से खाने में मौजूद पोषक तत्व जैसे विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम आदि धीरे धीरे खत्म हो जाते हैं। और जब आप उस भोजन को खाते हैं तो आपका सिर्फ पेट भरता है, भोजन से आपको पोषक तत्व मिलते ही नहीं है। इसके अलावा वह भोजन आपके शरीर में जाकर बहुत ज्यादा नुकसान करता है। आपने खुद देखा होगा कि जब हम बासी भोजन करते हैं तो हमें आलस आता है, आप बीमार हो जाते हैं। इसके अलावा किसी भी काम में मन नहीं लगता है। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आप बासी भोजन करते हैं तो यह आपके शरीर में जाकर कैल्शियम की मात्रा को कम करता है। अगर आप लगातार तीन महीने तक किसी दस साल के बच्चे को बासी भोजन खिलाएंगे, पहले तो वह बच्चा बीमार हो जाएगा। इसके अलावा हाइट तो उसकी कभी बी I H ही नहीं सकती है। इसीलिए अगर आपको हाइट बढ़ानी है तो इस ठंड के तीन से चार महीनों में बासी भोजन का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। टिप्स नंबर फोर, दोस्तों, आप सभी लोगों को हजारों वीडियो में बताया जाता है कि सोते समय ही हमारी हाइट बढ़ती है। आपको यह भी बताया जाता है कि हाइट बढ़ाने के लिए सात से आठ घंटे सोना चाहिए। यह सही भी है, लेकिन यह पूरी तरह से सही नहीं है। मैं आपको बता दूं, सोते समय हमारी हाइट बढ़ती है, लेकिन आपको कोई यह नहीं बताता है कि इस उम्र में कितनी देर सोना चाहिए। हर एक उम्र के लिए एक अलग सोने की टाइमिंग होती है। दोस्तों, आप सभी लोगों को कुछ इस तरीके से सोना चाहिए। दोस्तों, तीन महीने तक के नवजात शिशुओं को प्रतिदिन चौदह से सत्रह घंटे की नींद लेनी चाहिए। तीन से ग्यारह महीने के बच्चों को बारह से चौदह घंटे की नींद लेनी चाहिए। एक से दो वर्ष के बच्चों को ग्यारह से चौदह घंटे की नींद लेनी चाहिए। तीन से पांच साल के बच्चों को दस से तेरह घंटे की नींद लेनी चाहिए। छह से तेरह साल के बच्चों को नौ से तेरह घंटे की नींद लेनी चाहिए। चौदह से सत्रह आयु वर्ग के किशोरों को आठ से नौ घंटे की नींद लेनी चाहिए। अठारह से चौसठ आयु वर्ग के वयस्कों को सात से आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए। पैंसठ वर्ष और उससे अधिक उम्र के को सात घंटे की नींद लेनी चाहिए। दोस्तों, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि आपको कितनी देर सोना है। दोस्तों, उम्र के हिसाब से इतनी देर अगर आप सोते हैं तो आपकी हाइट भी बहुत तेजी से इंक्रीज होगी। दोस्तों, अब हमें कमेंट में बताओ कि आपकी उम्र कितनी है और आपको कितनी देर सोना है, और यह भी जरूर बताना कि उम्र के हिसाब से आप सभी लोगों को कितनी देर सोना चाहिए। ये वीडियो देखने से पहले आपको पता था या फिर नहीं पता था, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना दोस्तों। अभी यहां पर वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखना। आपने इन तीन से चार महीने डाइट अच्छे से फॉलो कर ली, आपने अच्छे से नींद भी ले लिया। इसके अलावा आपको एक और बात का ध्यान रखना है, exercise, क्योंकि हड्डियों को बढ़ाने के लिए न्यूट्रिएंट्स तो आपको मिल गए, लेकिन जब तक आप exercise नहीं करेंगे तब तक आपकी हड्डियां बढ़ेगी ही नहीं, और जब आपकी हड्डियां नहीं बढ़ेगी तो आपकी height भी नहीं बढ़ेगी। इसीलिए आपको exercise करना बहुत जरूरी है। आपको हजारों लोग बताते होंगे आपको यह exercise करनी है, वह exercise करनी है, लेकिन फायदा कुछ भी नहीं होता है। मैं आपको बता दूं, height बढ़ाने के लिए इन तीन से चार महीने आपको सिर्फ दो exercise करनी है। पहली हैंगिंग exercise. दोस्तों अब इसका भी फैक्टर समझो। दोस्तों आप सभी लोग ग्रेविटी या गुरुत्वाकर्षण को जरूर जानते होंगे। गुरुत्वाकर्षण का हमारी height पर काफी असर पड़ता है, लेकिन जब आप अपनी बॉडी को हैंग करते हैं तो रीढ़ और हड्डियों के जोड़ आपस में कंप्रेस होते हैं, जिससे नरम हड्डियां लंबी हो जाती हैं, और यह काम ठंडी के मौसम में तीन गुना ज्यादा तेजी से होता है। इसीलिए यकीन मानो, अगर आप ठंडी के मौसम में तीन से चार महीने हैंगिंग exercise कर लेते हो तो आपकी height जरूर बढ़ जाएगी। लेकिन हैंगिंग exercise आपको करना कितनी देर है ये तो मैंने बताया ही नहीं, तो चलो इसे भी समझ लेते हैं। दोस्तों हैंगिंग exercise आपको पंद्रह से बीस मिनट जरूर करना है। इसके अलावा अगर आप कर सकते हो तो शाम को भी पंद्रह से बीस मिनट जरूर करें। दूसरी exercise दोस्तों, अगर आप जंप रोप कर लेते हो, मतलब रोप स्किपिंग exercise कर लेते हो, तो आपकी height बहुत जल्दी increase हो जाएगी। लेकिन आपको रोप स्कीपिंग exercise वार्म अप की तरह करना है। आपको सबसे पहले लगभग दस मिनट की रोप स्कीपिंग करनी है, जो कि कुछ इस तरीके से की जाती है। उसके बाद आपको पांच मिनट का गैप लेना है। गैप लेने के बाद फिर आपको हैंगिंग exercise करनी है, जो कि मैंने पहले ही बता दिया है कि आपको दस से पंद्रह मिनट करना है। दोस्तों इसके अलावा आपको नशे नहीं करने हैं। अगर आप गुटखा, पान, सिगरेट करते हैं या फिर अल्कोहल भी लेते हैं तो इसे आपको बिल्कुल छोड़ देना है। इसके अलावा आपको दिन भर में पानी की मात्रा को बढ़ा देना है। अगर आप जानना चाहते हैं कि पानी कब, कैसे और कितना पीना चाहिए तो मैंने एक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसे जाकर अभी तुरंत देख लो। दोस्तों अब नीचे कमेंट करो, अपना नाम लिखो, साथ में आज का डेट लिखो और बताओ कि सर आज से तीन से चार महीने मैं अपना हंड्रेड परसेंट नहीं टू हंड्रेड परसेंट देकर पूरी ईमानदारी से वर्कआउट करूंगा और बहुत अच्छी तरीके से डाइट और टिप्स फॉलो करूंगा। चैनल पर मैंने हेल्थ और फिटनेस से जुड़ी बहुत सारी वीडियो अपलोड कर दी हैं और बहुत सारी वीडियो ऐसी हैं जो अभी आई नहीं हैं।
मैं उन पर रिसर्च कर रहा हूं और वह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए मिलते हैं अगली किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।